बिहार की सियासत में कुछ बड़ा फेरबदल होने वाला है, क्योंकि अब जन सुराज के संस्थापक और चुनावी रणनीतिकार खुद ही चुनावी मैदान में उतरने वाले हैं, जिसे बिहार की सियासत का पारा काफी ज्यादा हाई होने वाला है। जन सुराज के संस्थापक प्रशांत किशोर के ऐलान के बाद विपक्षी पार्टियों में भी हलचल तेज हो गई है। लेकिन अचानक ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से प्रशांत किशोर ने इतना बड़ा फैसला किया है, इतना बड़ा ऐलान दिया है? और क्या प्रशांत किशोर अपने लक्ष्य को पाने में कामयाब हो पाएंगे, ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन सवाल यह है कि बिहार में दिग्गज नेताओं का जमावड़ा है, चाहे वो nitish kumar हो, lalu yadav हो, tejashwi yadav हो या फिर बाकी नेता, तो क्या इन नेताओं के सामने प्रशांत किशोर खुद को साबित कर पाएंगे? तो चलिए पूरी कहानी क्या है वो हम आपको हमारी स्पेशल स्टोरी में बताते हैं। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट।
बिहार की सियासत में होगा बड़ा फेरबदल, क्या प्रशांत किशोर कर पाएंगे कमाल?
क्या बिहार एक नई राजनीतिक पार्टी के उदय के लिए तैयार है? क्या लालू, नीतीश और बीजेपी के मजबूत संगठन की मौजूदगी में बिहार किसी नए नेता का राजनीतिक जन्म हो सकता है? क्या 2025 के बिहार विधानसभा चुनाव में एक नई पार्टी लालू और नीतीश का खेल बिगाड़ सकती है? ये सारे सवाल इसीलिए क्योंकि पॉलिटिकल कंसल्टेंट से पॉलिटिशियन बने प्रशांत किशोर ने अपनी राजनीतिक पार्टी बनाने का ऐलान कर दिया है। 28 जुलाई को प्रशांत किशोर ने घोषणा कर दी कि 2 अक्टूबर 2024 को उनकी पार्टी अस्तित्व में आएगी और 2025 में उनकी पार्टी विधानसभा चुनाव भी लड़ेगी। उन्होंने कहा कि 1 करोड़ सदस्य 2 अक्टूबर को गांधी जयंती के मौके पर जन सुराज की नींव रखेंगे। पहले दिन 1,50,000 लोगों को पदाधिकारी नामित करने के साथ शुरुआत होगी। nitish kumar के साथ अपनी पहली राजनीतिक पारी में असफल रहने वाले प्रशांत किशोर अब खुद अपनी राजनीतिक पार्टी बनाने जा रहे हैं। पीके ने एक्स पर पोस्ट करके कहा कि वो पार्टी में कोई पद नहीं मांगेंगे। पीके ने लिखा कि बिहार के हजारों गांवों और छोटे शहरों में 2 साल से अधिक की पदयात्रा की। इसके बाद हमने बेहतर विकल्प देने के लिए औपचारिक रूप से पार्टी गठन की प्रक्रिया शुरू की है, जो दशकों के दुख को समाप्त करेगी। इसे बिहार के बच्चों के लिए बेहतर भविष्य सुनिश्चित होगा। प्रशांत किशोर ने यह भी कहा कि वो जमीनी स्तर पर लोगों से मिलना जारी रखेंगे। उन्होंने कहा कि जैसा कि वादा किया था, मैं पार्टी में कोई पद नहीं मांगने वाला हूं, साथ ही अगले कई महीनों तक जमीनी स्तर पर अपनी पहुंच बनाए रखूंगा। प्रशांत किशोर के ऐलान के बाद भले ही बिहार की सियासत में हलचल तेज हो गई हो, लेकिन बिहार के बड़े नेता प्रशांत किशोर को बिल्कुल भी सीरियस नहीं ले रहे हैं। ऐसे में चलिए आपको बताते हैं कि क्या अपनी पार्टी को लॉन्च करने वाले प्रशांत किशोर को हासिल कर पाएंगे जो वो करना चाहते हैं, क्योंकि पिछले 24 सालों का इतिहास तो कुछ और ही बताता है।
24 साल में बनी 10 पार्टियां सब फ्लॉप।
चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर बिहार में नई पार्टी गठन की कवायद में जुट गए हैं। पीके ने पार्टी का स्ट्रक्चर तय करने के लिए सात लोगों की एक टीम भी बनाई है। प्रशांत किशोर इस साल 2 अक्टूबर को अपनी पार्टी जन सुराज लॉन्च करेंगे, जिसके बैनर तले 2025 में वो सभी 243 सीटों पर मैदान में उतरेंगे। बिहार में किसी नेताओं द्वारा पार्टी गठन करना नई बात नहीं है। साल 2000 से लेकर अब तक 10 राजनीतिक पार्टियों का गठन हो चुका है। दिलचस्प बात यह है कि 10 में से कोई भी पार्टी अकेले दम पर सत्ता में नहीं आ पाई है। ऐसे में सवाल उठता है कि पार्टियों का इतना खराब रिकॉर्ड होने के बाद भी क्या प्रशांत किशोर कोई करिश्मा कर पाएंगे?
लोजपा साल 2000 में दिग्गज नेता रामविलास पार्टी ने इसकी स्थापना की। उस वक्त पासवान देश के बड़े नेता थे, लेकिन उनकी पार्टी अकेले दम पर बिहार में कमाल नहीं कर पाई। 2005 के विधानसभा चुनाव में लोजपा को 29 सीटों पर जीत मिली, जिसके बाद कहा गया कि पासवान मुख्यमंत्री बनेंगे, लेकिन वो नहीं बने। इसके बाद लोजपा कभी भी विधानसभा चुनाव में प्रभावी नहीं हो पाई। 2021 में ये पार्टी दो धड़ों में टूट गई। राजद लोकतांत्रिक 2001 में नागमणि ने lalu yadav की पार्टी को तोड़कर इस पार्टी का गठन किया था। पार्टी ने शुरुआत में खूब सुर्खियां बटोरी, लेकिन बाद में इसे कोई बड़ी सफलता नहीं मिली। 2004 चुनाव के बाद इसका बीजेपी में मर्जर हो गया। राष्ट्रीय समता पार्टी 2007 में जनता दल यूनाइटेड से अलग होने के बाद upendra kushwaha ने इस पार्टी की नींव डाली थी, लेकिन दो साल में ही ये पार्टी खत्म हो गई। 2009 में ये समझौते के तहत nitish kumar ने upendra kushwaha को राज्यसभा भेज दिया। कुशवाहा इसके बाद अपनी पार्टी का विलय jdu में कर चुके थे। राष्ट्रीय लोक समता पार्टी 2013 में jdu ने फिर बगावत कर upendra kushwaha ने अपनी पार्टी बना ली। इस पार्टी का नाम उन्होंने राष्ट्रीय लोक समता पार्टी रखा। 2014 के लोकसभा चुनाव में रालोसपा को बिहार की तीन लोकसभा सीट पर जीत भी मिली, लेकिन बाद में ये पार्टी कोई करिश्मा नहीं कर पाई। इस पार्टी का 2021 में jdu में विलय हो गया।
हम से nitish kumar से बगावत करने के बाद पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी ने 2015 में खुद की हिंदुस्तान आवाम मोर्चा का गठन किया था, लेकिन इस पार्टी को 2015 के चुनाव में करारी हार मिली। 2019 में भी हम का परफॉर्मेंस ठीक नहीं था। 2020 में मांझी फिर नीतीश के साथ आ गए और उनकी पार्टी को 4 सीटों पर जीत मिली। 2024 के चुनाव में गया लोकसभा सीट से मांझी खुद जीत गए। मांझी की पार्टी केंद्र और बिहार की सरकार में जरूर शामिल है, लेकिन खुद के बूते कोई करामात नहीं कर पाई। जन अधिकार पार्टी 2015 में lalu yadav की पार्टी से बाहर निकाले जाने के बाद सांसद Pappu Yadav ने जन अधिकार पार्टी का गठन किया था, लेकिन जाप को भी बिहार में सफलता नहीं मिली। 2015, 19, 20 के चुनाव में हार के बाद Pappu Yadav ने पार्टी का विलय कांग्रेस में कर लिया। विकासशील इंसान पार्टी 2018 में मुकेश सहनी ने इस पार्टी की स्थापना की थी, लेकिन इस पार्टी को अब तक कोई बड़ी सफलता हाथ नहीं लगी है। 2019 और 2014 के लोकसभा चुनाव में वीआईपी को एक भी सीट पर जीत नहीं मिली। 2020 के विधानसभा चुनाव में वीआईपी को 4 सीटों पर जीत जरूर मिली थी, लेकिन 2022 में उसके सभी विधायक बीजेपी में शामिल हो गए। प्लूरल्स पार्टी साल 2020 में Pushpam Priya Choudhary ने प्लूरल्स पार्टी का गठन किया था। 2020 के चुनाव में इस पार्टी ने सभी सीटों पर उम्मीदवार उतारे, लेकिन पार्टी को एक भी सीट पर जीत नहीं मिली। खुद पुष्पम प्रिया 2 सीटों पर चुनाव लड़ी थी, लेकिन दोनों ही सीटों पर उनकी जमानत जब्त हो गई। प्लूरल्स पार्टी अभी भी अस्तित्व में है, लेकिन 2024 के चुनाव में पार्टी ने उम्मीदवार नहीं उतारे। राष्ट्रीय शोषित समाज पार्टी साल 2021 में पूर्व केंद्रीय मंत्री नागमणि ने खुद की राष्ट्रीय शोषित समाज पार्टी बनाई। नागमणि की ये पार्टी कागज में अभी भी अस्तित्व में है, लेकिन जमीन पर कोई करिश्मा नहीं कर पाई। रालोजद फरवरी 2023 में jdu से निकलकर upendra kushwaha ने खुद की रालोजद बनाई। कुशवाहा एक साल तक पार्टी के लिए अभियान चलाते रहे, लेकिन 2024 में उन्हें बड़ा झटका लगा। पहले उन्हें अपनी पार्टी का नाम बदलना पड़ा और फिर 2024 के चुनाव में उन्हें हार भी मिली। कुशवाहा भी राज्यसभा के जरिए राजनीति कर रहे हैं। Prashant Kishor को क्यों है उम्मीद?
बिहार में मजबूत उपस्थिति के लिए प्रशांत किशोर एक साथ कई रणनीति पर काम कर रहे हैं। एक तरफ पीके सभी पार्टियों के कोर वोटर्स में सेंध लगाने की रणनीति तैयार कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ खुद का जाति और सामाजिक समीकरण भी बना रहे हैं। उनकी पार्टी से जुड़े लोगों की माने तो तीन वजह से पीके को अपनी प्लान सफल होने की उम्मीद है, जिसमें पहला है जाति आधारित पार्टी नहीं होना। दरअसल बताया जा रहा है कि पीके जिस Jansuraj पार्टी का गठन करने जा रहे हैं वो जाति आधारित नहीं है। पीके ना तो अभी तक जाति की राजनीति करते आए हैं। पीके की रणनीति उन लोगों को साधने की है जो बिहार में पिछले 30 साल के शासन से उकताए हुए हैं। पीके अपने भाषण में इन्हीं वर्गों को साधने की कोशिश करते हैं। पीके मुख्य रूप से बिहार के बेरोजगारी, पलायन और शिक्षा का मुद्दा उठाते हैं। दूसरा, पीके का सफल रणनीतिकार होना। जी हाँ, प्रशांत किशोर कई राज्यों में बतौर चुनावी रणनीतिकार के तौर पर काम कर चुके हैं। एक आध मामले को छोड़ दीजिए तो उनकी रणनीति में पार्टियों को सफलता ही मिली है। पीके कांग्रेस के लिए पंजाब और यूपी में भी काम कर चुके हैं। 2014 के चुनाव में पीके narendra modi की टीम में अहम हिस्सा थे। पीके 2021 में तमिलनाडु चुनाव के एम के स्टालिन, 2019 में आंध्र चुनाव में जगन मोहन रेड्डी, 2021 के बंगाल चुनाव में ममता बनर्जी, 2019 के महाराष्ट्र चुनाव में उद्धव ठाकरे, 2020 के दिल्ली विधानसभा चुनाव में अरविंद केजरीवाल और 2015 के विधानसभा चुनाव में nitish kumar के लिए रणनीति बना चुके हैं। तीसरा, पीके के पास प्रोफेशनल टीम है। प्रशांत किशोर जब बिहार राजनीति करने आए तो पूरी प्रोफेशनल टीम के साथ आए। वर्तमान में पीके इन्हीं टीम के साथ राज्य की राजनीति में सक्रिय है। ये टीम फीडबैक जुटाने से लेकर मुद्दा तय करने तक का काम करती है। पीके के मीडिया और सोशल मीडिया मैनेजमेंट का भी काम प्रोफेशनल टीम ही देखती है। यानी अगर पीके के टीम की माने तो वो कामयाब हो सकते हैं, लेकिन क्या वाकई पीके कामयाब होंगे, ये देखना काफी अहम होगा। स्पेशल स्टोरी में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV Bihar। नमस्कार।